रोजाना mandi bhav के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं।
सभी किसान, व्यापारी और आड़ती भाइयों को राम राम। भाइयों, आज दिन है शनिवार और तारीख 30 दिसंबर 2023। आज सुबह घनी धुंध छाई रही। गूगल वेदर रिपोर्ट के अनुसार कल भी धुंध छाई रहने की संभावना है। लहसुन, प्याज और आलू के बाजार भाव और उठाव की पूरी रिपोर्ट बताएंगे। भाइयों, इस 3-4 मिनट की वीडियो में देंगे आपको मंडी के पूरे बाजार की जानकारी। भाइयों, आपसे सिर्फ एक ही अनुरोध है, हमारी वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखें और लाइक शेयर कमेंट में से एक जरूर करें, क्योंकि बड़ी मेहनत और प्यार से वीडियो बनाते हैं। हमारी मेहनत की सफलता इसी में है, आप वीडियो को पूरा देखें। यह वीडियो हमारी मंडी रिपोर्ट की वीडियो का पहला भाग है। इससे अलग हमारी वीडियो का दूसरा भाग भी है, जिसमें सब्जियों और फलों के बाजार भाव का माहौल आपके साथ साझा करेंगे। आलू के बाजार में हर दिन 20-30 रुपए ऊपर नीचे चलते रहते हैं। नए आलू की आवक लगातार अच्छी बनी हुई है। करनाल मंडी में आलू का बाजार आज इस तरह से रहा है। नया आलू भाइयों 250 रुपए से 300 रुपए कट्टा रहा है। एक कट्टे में 50 किलो आलू होते हैं और कुछ टॉप क्वालिटी माल 320 रुपए कट्टा भी बिका है। प्याज की आवक मंडी में बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। मंडी में अब नासिक प्याज, अलवर प्याज और इंदौर एमपी प्याज की आवक चली हुई है। प्याज के दाम अब आम आदमी की पहुंच में है। आज करनाल मंडी में प्याज का भाव इस प्रकार से रहा है। प्याज 20 रुपए से लेकर 23 रुपए किलो तक बिका है। प्याज एमपी इंदौर वाला 21 रुपए से 23 रुपए किलो तक चला है। प्याज राजस्थान अलवर 13 रुपए से 15 रुपए किलो और भाइयों 16 से 18 रुपए किलो का बाजार रहा है। कोई भाई मंडी में फल सब्जियों का आड़त का काम करना चाहता है तो किराए के लिए दुकान खाली है, दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। लहसुन का भाव 140 रुपए से 200 रुपए किलो थोक भाव रहा है। लहसुन का बाजार ऊपर की तरफ है। लहसुन की आवक अब काफी कम देखने को मिल रही है। लहसुन की विस्तृत जानकारी के लिए आप हमारी सोमवार वाली वीडियो जरूर देखें। भाइयों, यह था आज करनाल मंडी में लहसुन, आलू, प्याज का बाजार भाव वीडियो भाग 1। अगली वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। इस वीडियो से जुड़ा अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद। सभी किसान, व्यापारी और आड़ती भाइयों को राम राम। भाइयों, फल व सब्जियों के ताज़ा भाव की जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके।